Salman Khan और केआरके के झगड़े में जीत हुई फाइनली Salman Khan की ही। सलमान और केआरके का झगड़ा शुरू तब हुआ जब केआरके ने राधे मूवी का review किया और, और थ्रू आउट उस review में Salman Khan को बुढ़ाऊ और दद्दू कहकर बुलाया। कुछ दिनों पहले केआरके जब इंडिया आए थे तब मुंबई पुलिस ने एयरपोर्ट से ही उन्हें अरेस्ट कर लिया था। कुछ पुराने मामले थे उसके तहत। बाहर मीडिया में काफी बात चली कि केआरके के इस अरेस्ट के पीछे या तो Salman Khan है जिनसे केआरके का कोर्ट केस चल रहा है डिफेमेशन का, या फिर करण जौहर है जिसकी brahmastra फिल्म रिलीज होने को है। अब केआरके ने क्लियर किया है कि उनके अरेस्ट के पीछे सलमान तो नहीं है। केआरके ने एक ट्वीट किया है जिसमें Salman Khan से जितना भी झगड़ा था उसको लेकर सॉरी कहा और खुद से डिसाइड कर लिया है कि अब वो Salman Khan की फिल्मों का review नहीं करेंगे। केआरके ने कहा कि आप लोगों को बता दूं कि Salman Khan मेरे अरेस्ट के पीछे नहीं थे, कोई और ही गेम खेल गया। Salman Khan, मैं आपसे माफी माँगता हूं, मैं आपको गलत समझा और आज से मैं खुद ये ऐलान करता हूं कि मैं आपकी फिल्मों का review नहीं करूंगा। केआरके के इस ऐलान के बाद लोगों ने क्लियर कर दिया था कि सलमान नहीं तो डेफिनेटली करण जौहर होगा। बाद में केआरके ने क्लियर किया कि करण जौहर भी नहीं थे, कोई और ही है केआरके के अरेस्ट के पीछे। आखिर ये कौन है ये तो केआरके ने नहीं बताया, लेकिन ये जरूर क्लियर कर दिया है कि सलमान और करण जौहर तो नहीं है। आपको बता दें कि राहुल करनाल करके एक पॉलिटिशियन है जिन्होंने केआरके के अरेस्ट के पीछे खुशी जताई थी और कहा था कि आप लोगों पर पर्सनल अटैक करोगे, बदनाम करोगे तो यही होना है। राहुल करनाल इन दिनों बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी काफी सक्रिय है। बॉलीवुड की कई दिवाली पार्टीज में वो नजर आ चुके हैं।